नमस्कार, हमारी आयुर्वेदिक रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं दलिया की खिचड़ी। ये हम दलिया की खिचड़ी ऐसे तरीके से बनाएँगे कि आप बहुत चाव से खा सकते हैं और इस सेहत के लिए वज़न कम करने में बहुत अच्छी ये खिचड़ी बनती है। चलिए चलते हैं, लेते हमने दलिया लिए हैं। इसे अब हम थोड़ा सा तेल डाल के भूनेंगे। ये भून जाती है तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है। हमने थोड़ा सा तेल डाल दिए हैं। अब इसे हम पाँच मिनट तक थोड़ा गैस में भून देंगे। इसको हम चलाते रहेंगे क्योंकि चलाएँगे नहीं तो कढ़ाई में नीचे से जल जाएगी। इसीलिए तब जब तक आप दलिया भूनिए तो इसको चलाते रहिए। देखिए हमारे कितनी अच्छी दलिया भूंज के तैयार हो गई है। जब हम भून के बनाते हैं तो इसका कुछ स्वाद ही अलग आता है और ये फ़ायदा भी बहुत करती है। देखिए हमारी दलिया भूंज गई है। अब इसे हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। आपको चाहे तो ये दलिया भूंज करके स्टोर करके रख सकते हैं। भूंज के एक प्लास्टिक के डिब्बे में बंद कर रख दीजिए। जब आपको बनाना हो तो आप इसको बना सकते हैं, ख़राब नहीं होती है। अभी हम तूर की दाल लिए हैं, इसे तूर की दाल भी बोलते हैं, अरहर की दाल भी बोलते हैं। अब इसे हम भूंजेंगे। जब ये दाल भी भून जाती है और दलिया में पड़ती है तो ये अलग ही तरीके की खिचड़ी बन जाती है और बहुत ही
स्वादिष्ट खिचड़ी बनती है। आप चाहें तो कोई भी दाल की बना सकते हैं, लेकिन ये तूर की दाल की जब भूंज के दाल बनती है खिचड़ी तो इसका अलग स्वाद ही रहता है। देखिए हमारी तूर दाल भुंज गई है। अब हम दलिया में मिक्स कर दिए हैं एक साथ। आप चाहिए तो इसी तरह भूंज के और मिक्स करके एक डिब्बे में रख सकते हैं तो बनाने में कोई टाइम नहीं लगता है। अब ये हमने थोड़ा सा तेल डाले हैं। इसमें हम ज़्यादा कोई मसाले नहीं डालेंगे, थोड़ा जीरा डाल दिए हैं और थोड़ा कढ़ी पत्ता और हरी मिर्ची डाल देंगे। और इसमें हम कढ़ी पत्ता और हर हरी मिर्ची डाल दिए हैं। चाहिए तो आप थोड़ा हींग भी इसमें डाल सकते हैं। और ये हम हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। बस ज़्यादा कुछ नहीं डालना है। अब इसमें हम डाल देंगे दलिया। वही दलिया डाल के हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। फिर इसी में हम बाद में डाल देंगे पानी। देखिए हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर दिए हैं। ये सब मसाला इसमें दलिया और दाल में मिक्स हो गया है। आप इसी तरह मिलाकर बनाइए, कोई ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। अब हम दलिया में डालेंगे पानी। जब आपका दलिया आधा किलो हो तो दो लीटर पानी डाल दीजिए, क्योंकि ये धीमे धीमे आधा घंटा तक पकता है तो पानी इसमें लगता है। हमने अब दो लीटर पानी डाल दिए हैं और स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं। अब इसे हम ढक देंगे।
देखिए, हम अच्छी तरह से नीचे से इसको चम्मच से मिला दिए हैं ताकि ये बहुत अच्छे से पक जाए। अब और इसका अच्छे से हम स्वाद लाने के लिए एक चीज़ अब और हम डालेंगे। ये है आम, कच्चे आम हैं। एक कच्चे आम एक खिचड़ी में पड़ जाती है तो बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है। आप ज़रूर जब एक बार बनाकर इस आम डाल के खिचड़ी बनाकर खाएँगे तो आप इस स्वाद को भूल नहीं पाएँगे, बार बार बनाएँगे। जब ये आम का हम ऊपर का छिलका निकाल देंगे और फिर जब हमारी दलिया थोड़ा पक जाएगी खिचड़ी, तब ये आम हम डाल देंगे। और जब ये खिचड़ी में उबाल आ जाएगा तो हम गैस बिल्कुल धीमा कर देंगे और ऊपर से ढक देंगे और इसको पाँच पाँच मिनट में हम चम्मच से चलाते रहेंगे क्योंकि हमारी दलिया की खिचड़ी नीचे से बर्तन में लग ना जाए। देखिए हमारे दो आम छिल छिल गए हैं, हमने छील के काट लिए हैं। अब हमारी दलिया दस मिनट तक अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम डालेंगे आम। आम डालने के बाद पंद्रह से बीस मिनट हम धीमी आंच में पकाएंगे तो बहुत अच्छे से इसका स्वाद आम का दलिया में आ जाएगा। देखिए अब हम आम डाल दिए हैं और गैस हमारा धीमा ही रहेगा क्योंकि दलिया जितना ही धीमी आंच में पकता है उतना ही स्वाद आता है और बहुत अच्छे से दलिया पक जाता है। दलिया का खिचड़ी बनाने में ज़्यादा तेज़ गैस मत करिए, गैस तेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए हमारी दलिया की खिचड़ी इतनी गाढ़ी हो गई है, अब बन के तैयार भी हो गई है। आप भी ज़रूर बनाइए आम डाल के और तूर की दाल डाल के दलिया की खिचड़ी, बहुत ही स्वादिष्ट खिचड़ी बनती है। जो लोग मोटापा कम करने के लिए ओट्स खाते हैं उसकी जगह यही खिचड़ी बनाकर खाना चाहिए, ये ज़्यादा अच्छा रहता है और स्वाद भी बहुत अच्छा रहता है। चलिए दलिया की खिचड़ी आप इसी तरीके से बनाकर खाइए, आपको बहुत ही स्वादिष्ट खिचड़ी लगेगी। आपका हमारा ये खिचड़ी दलिया का पसंद आया हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, Prabha ki Ayurvedic Rasoi को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।